garud puran Hindu धर्म का एक महत्वपूर्ण ग्रंथ है जो मृत्यु और उसके बाद की प्रक्रियाओं के बारे में विस्तृत जानकारी प्रदान करता है। यह ग्रंथ आत्मा की यात्रा, पुनर्जन्म और मोक्ष के विभिन्न पहलुओं को समझने में मदद करता है। मृत्यु के बाद आत्मा की यात्रा को लेकर कई सवाल उठते हैं, जिनमें से एक यह है कि आत्मा तुरंत यमलोक की यात्रा करती है या अंतिम संस्कार की औपचारिकताओं के समाप्त होने तक यहीं रहती है। garud puran इस विषय पर स्पष्ट और विस्तृत विवरण प्रदान करता है। मृत्यु के बाद आत्मा की स्थिति। garud puran के अनुसार जब किसी व्यक्ति की मृत्यु होती है तो उसकी आत्मा शरीर को छोड़कर एक नई यात्रा पर निकल पड़ती है। हालांकि यह यात्रा तुरंत शुरू नहीं होती। आत्मा को मृत्यु के बाद कुछ समय के लिए इस संसार में रहना पड़ता है। इस अवधि के दौरान आत्मा अपने परिवार और प्रियजनों के आसपास रहती है और अंतिम संस्कार की औपचारिकताओं को देखती है। अंतिम संस्कार की महत्वपूर्णता। garud puran में यह कहा गया है कि अंतिम संस्कार की प्रक्रिया आत्मा की यात्रा के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। अंतिम संस्कार के विभिन्न चरण जैसे कि शव का शुद्धिकरण, हवन, पिंडदान और अस्थि विसर्जन आत्मा को शांति और मोक्ष की दिशा में मार्गदर्शन करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। इन औपचारिकताओं के दौरान आत्मा को अपने कर्मों का हिसाब देना होता है और यमलोक की यात्रा के लिए तैयार किया जाता है। आत्मा की यमलोक यात्रा। garud puran के अनुसार अंतिम संस्कार की औपचारिकताओं के पूरा होने के बाद ही आत्मा यमलोक की यात्रा शुरू करती है। यह यात्रा आत्मा के कर्मों और जीवन के दौरान किए गए कार्यों के आधार पर निर्धारित होती है। यमलोक की यात्रा के दौरान आत्मा को विभिन्न मार्गों और बाधाओं से गुजरना पड़ता है। इस यात्रा का प्रमुख उद्देश्य आत्मा को उसके कर्मों के परिणामों का अनुभव कराना और पुनर्जन्म या मोक्ष की दिशा में मार्गदर्शन करना है। 13 दिन की अवधि। garud puran में उल्लेख है कि आत्मा को मृत्यु के बाद 13 दिनों तक इस संसार में रहना पड़ता है। इस अवधि के दौरान परिवार द्वारा किए गए विभिन्न धार्मिक अनुष्ठानों और पिंडदान से आत्मा को शांति और मुक्ति की प्राप्ति होती है। 13वें दिन को 13वीं के रूप में जाना जाता है, जिसमें विशेष पूजा और अनुष्ठान किए जाते हैं ताकि आत्मा को यमलोक की यात्रा के लिए विदा किया जा सके। निष्कर्ष। garud puran के अनुसार आत्मा मृत्यु के तुरंत बाद यमलोक की यात्रा नहीं करती। उसे पहले अंतिम संस्कार की औपचारिकताओं के समाप्त होने तक इस संसार में रहना पड़ता है। इस अवधि के दौरान आत्मा अपने परिवार और प्रियजनों के आसपास रहती है और उनके द्वारा किए गए धार्मिक अनुष्ठानों और पिंडदान से शांति प्राप्त करती है। 13 दिनों की इस अवधि के बाद ही आत्मा यमलोक की यात्रा शुरू करती है, जहां उसे अपने कर्मों का हिसाब देना होता है और पुनर्जन्म या मोक्ष की दिशा में आगे बढ़ना होता है। इस प्रकार garud puran में आत्मा की यात्रा और अंतिम संस्कार की औपचारिकताओं के महत्व को विस्तृत और गहन रूप से समझाया गया है।